पेस्टिसाइट्स का लोगों की सेहत पे क्या असर होता है ये जानने के लिए हमारी टीम ने पंजाब को चुना क्यूंकि पंजाब का एरिया भारत का दो प्रतिशत मात्र है लेकिन यहाँ देश में इस्तिमाल होने वाले पेस्टिसाइट्स का हिस्सा देश का 15-18 प्रतिशत है आखिर इतनी भारी मात्रा में यह जहरीले पेस्टिसाइट्स क्यों छिड़के जा रहे हैं इसका जवाब दिया खुद एग्रीकल्चरल प्रड़क्ट्स के विक्रेता सुरेंद्र महेश्वरी जी ने प्रव कश जय को डाहसा है है अपको तो आपको रशिया का वश्या का टूर मिलने वाला है गुरप्रीत एक समात सेवक है अपने आसपास के गाउं में लोगों की लगातार गिर्ती सेहत देख गुरप्रीत ने एक सर्वे किया पूरी फूर्ट चेन में पैस्टिसाइड घुस चुके हैं सुबा जहर चिड़का जाता है शाम को सबजी आपके बरतन में होती है बनने के लिए ये जो सिनेरियों है ये पूरे पंजाब का है पंजाब के हजारों गाउं में यही हाल है लोगों की सेहत लगातार गिर रही है हालात इतने खराब है कि राजस्थान के बीकानेर जिले के एक चैरिटेबल कैंसर अस्पताल जाने के लिए पंजाब से ट्रेन चलती है भटेंडा से बीकानेर जाने वाली इस ट्रेन को कैंसर ट्रेन कहा जाता है के लिए कैंसर इनले कितने बने आएगी नौदस तक आएगी है की पूरी काड़ी में कैसर के मरी जोहते है मतलब कि जब हम जैनल्टेशन कराते हैं तो उसमें बहुत जादा सीरियस मरी जोहते है को भी कैंसर के होते हैं मेरी चाती में गांटें हो गई, फिर पूरे शरीर में गांटें ही गांटें हो गई, ससुरार वालों ने मुझे मेरी मा के पास छोड़ दिया, मेरी मा बहुत तकलीफ से मेरा इलाज करा रही है